Hello everybody, welcome everyone. क्या हाल है सबका? सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। मैं हूँ महलीज और आप मुझे देख रहे हैं मेरे फेसबुक के पेज पर। शुरू होने से पहले प्लीज़ जिस पेज पर आप मुझे देख रहे हो जल्दी जल्दी से लाइक कीजिए, थम्स का बटन है थम्स अप का, उसको दबाइए। इससे पहले कि मैं स्टार्ट करूं प्लीज़ सब लोग ज़रा जल्दी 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 से शेयर करो। आप लोग मेरा टैन देख सकते हैं कि मुझे कितना टैन में हुई हुई हूँ। किसी ने कमेंट्स में लिखा था मेरी तस्वीर पे कि महलीज तुम कितनी काली हो गई हो, तुम्हारी शक्ल पे लानत बरस रही है। तो जाहिलों, मैं एक आपको बात बताऊं कि जब आप सूरज में बाहर निकलते हो ना या वेस्टर्न कंट्रीज़ में, तो हम टैन हो जाते हैं। स्पेशली जो पाकिस्तानी इंडियन हमारी जो स्किन टाइप होती है ना, उसको सूरज ज़्यादा जल्दी काला करता है, ठीक है ना। और यहाँ पे इसको स्टाइल माना जाता है, इसको टैन स्किन कहते हैं। अब आप चंद गवारों का क्या बताएं, चंद गवारों को क्या पता कि क्या होता है। पहले मैं आपको ये वीडियो दिखाना चाहती हूँ। ये कल मेरी नज़रों से ये वीडियो गुजरा है और it is a very sad thing, like बहुत ही ये दिल दुखाने वाला वीडियो है। ऑफ कोर्स Pakistan से है, um, यानी कल वायरल हुआ है, मुझे दिखा था। ये आपने देखा कि ये एक कोई बंदा है, ये इनकी तस्वीर भी आई थी, बंदा बंदी है, मियाँ बीवी हैं। तो ये जो थे अपनी माँ की पिटाई कर रहे थे वहाँ पर। बीवी पीछे से खड़े होकर कह रही थी हाँ जी और पीटो और पीटो और पीटो। I don't think कि मैंने आज तक कभी इस तरह की चीज़ देखी हो या सुनी हो। वेल, नहीं सुनी तो मैंने है। um, क्या ऐसा होता है कि एक बच्चा अपनी माँ को इस तरीके से मारे? होता होगा, मैं ये नहीं कहती कि सिर्फ Pakistan में होता है। I am sure कि यहाँ के बाहर के मुल्कों में भी होता है। यहाँ पे मैं जब क्राइम केसेस जो हैं उनको स्टडी कर रही थी तो उसमें काफ़ी सारे uh, जो केसेस होते थे वो फैमिलीज ही करते थे एक दूसरे के साथ, मार देना, जायदाद के ऊपर किसी का कत्ल कर देना, तो ऐसी चीज़ें होती हैं। uh, हमारी फैमिलीज़ में uh, अगर Pakistan में या इंडिया में देखा जाए तो सास बहू के झगड़े तो कितने फेमस हैं। ऑफ कोर्स you know सास बहू के झगड़े कब से चलते आ रहे हैं और सिर्फ वहीं नहीं, यहाँ पर भी होते हैं। You know यहाँ का ज़रा डिफरेंट सिस्टम है तो it's a different way.
मगर मैं ये कहना चाहती हूँ कि हमारे जो माशरे में ना, चाहे वो Pakistan हो या इंडिया हो, वहाँ पे ये हाथ उठाने का जो चक्कर है, चाहे वो औरतें हों या वो मर्द हों, ये हाथ उठाना जो है ना, ये जब जिसका दिल करता है वो उठाकर अपना हाथ उठा के चमाट मार देगा या मारना शुरू हो जाता है। कितने वीडियोस देखे हमने कि उठाकर मारना शुरू हो जाते हैं। अब इनकी मम्मी का भी मैंने वीडियो देखा, इनकी बहन का भी मैंने वीडियो देखा, और जो पीछे औरत है उसके, इन लोगों को तो बात करने से ही पता चल रहा है। वो जो पीछे बीवी थी उसने भी एक वीडियो बना के भेजा कि ये हमें मार रही थी तो हमने इसको ऐसे, मुझे बचाने के लिए मेरे मियाँ ने इनको मारा एंड स्टफ। तो it doesn't make sense. अगर मियाँ ने रोकना ही था तो माँ को इतनी पावरफुल नहीं थी, वो पकड़ भी सकता था, रोक सकता था। um, माँ का जो मैंने इंटरव्यू देखा है तो उसमें भी माँ की भी जो चंद बातें हैं वो ऊपर नीचे हो रही हैं कि ये हुआ तो वो हुआ तो ये है तो वो है। मगर at the end the point is कि आप अपनी माँ पे किस तरह से हाथ उठा रहे हो, इतनी बुरी तरीके से मारना, इतनी बुरी तरीके से गालियाँ देना, that is unacceptable. ये कोई भी एक्सेप्टेबल किसी भी माशरे में नहीं करता है। हर माशरे में, चाहे वो गोरों का हो, कालों का हो, पीलों का हो, चीनों का हो, किसी का भी हो, वो इसको एक्सेप्ट नहीं करेंगे जो आपने हरकत की है। अब हम चलते हैं कि वैसे जो झगड़े होते हैं, हमारी जो औरतें हैं ना, मर्दों को तो हटा दो इसमें से, हमारी चंद औरतें ऐसी होती हैं जो सास और बहू के जो झगड़े होते हैं ना, बहुएं आकर जो हैं वो सिस्टम बिगाड़ना शुरू कर देती हैं। और जो माएँ होती हैं ना, जिनका माँ का लाडला है ये, और वो जो है अपनी यानी ड्रामे करती हैं बहुओं को तंग करने के लिए, तो ये दोनों साइड पे होती है। अब मुझे नहीं पता कि इनकी माँ ने उस बहू को कितना तंग किया था, मगर जब मैंने इनका वीडियो देखा तो वो अपने बेटे के बारे में वो कुछ नहीं कहा उन्होंने, उन्होंने सिर्फ अपनी बहू पे के ऊपर सब डाल दिया और कि बहू को सज़ा मिलना चाहिए, बहू ने सब कुछ किया है, ये है वो है वो है वो है, सब कुछ बहू पे डाल दिया। बेटा जो मार रहा है कप कप उनको, उस पे कुछ नहीं बोल रही थी वो, ज़्यादातर उन्होंने बहुओं की उस पर बात कर दी। सो, ये इनका फैमिली मैटर है। ऑफ कोर्स फिजिकल वायलेंस किसी के साथ भी नहीं करनी चाहिए। I think जैसे कि इनकी माँ कह रही थी कि ये पहली दफ़ा नहीं हुआ, ये चीज़ पहले हो चुकी है। देखिए, जब आपकी फैमिली में इतनी प्रॉब्लम्स चल रही हैं इस तरीके से, तो फैमिली को किस तरह सुधारा जाएगा? आप लोगों की जब नहीं बन रही है तो अलग हो जाओ। इस तरीके से रहने से बेहतर यह है कि आप लोग अलग हो जाओ, बेटे को आप भेज दो कहीं और और आप खुद अपना अलग रहो। You know, ये नहीं कि आप मिल जुल के रहने के उस चक्कर में आप फिर ये चीज़ें देखते हो। अब मैं आपको ये बताती हूँ कि मैं ये क्यों कह रही हूँ। मैं canada में हूँ, ठीक है ना। मेरा जो एक्स है वो सिख बैकग्राउंड से है, इंडियन है, सिख है। तो एक रात ऐसा हुआ, क्योंकि उनके पेरेंट्स को मैं नहीं पसंद थी, क्योंकि वो लोग तो गांव से शरीफ लोग ना, बहुत ही शरीफ लोग थे वो लोग, मैं बड़ी ख़राब लड़की। तो तो एक रात जब मैं पाँच महीने की प्रेग्नेंट थी, मैं जब ये कल सुन रही थी ना तो मुझे वही चीज़ याद आ रही थी। मैंने कहा यार ये तो मेरे साथ हो चुकी है इस, इस तरह से। तो मैं उसके घर गई, ठीक है ना, रात को हमारी कोई लड़ाई हो रही थी तो मैं उसके घर बहुत देर पहुंची, लाइक दो तीन बज रहे थे। तो पहली दफ़ा उसके घर के अंदर जाके मैं रुकी हूँ और वो रात मैंने वहाँ गुजारी। तो जो उनकी माँ और उनकी भाभी जो थी ना, वो उन्होंने इतनी चीखें मारी, पता नहीं भाभी को इतनी आग क्यों लगती थी, मुझे तो डाउट्स है। <laughs> सो, उन्होंने बड़े ड्रामे किए, ठीक है ना। खैर मैं सो ली, सुबह उठी हूँ, मैं पाँच महीने की प्रेग्नेंट थी उस वक्त। मैं सुबह उठ के मैं बस जा ही रही थी, दरवाजे की तरफ थी, तो वहां से मैं जब मैं पीछे मुड़ी हूँ तो मैंने देखा कि उसकी भाभी वहां से हाथ उठाकर ऐसे मुझे चमाट मारने आ रही थी और उसकी माँ उनके पीछे थी जो कह रही थी हाँ हाँ जाओ इसको मारो, पांच महीने की प्रेग्नेंट औरत को। वो तो मेरा जो एक्स था वो बीच में आ गया और उसने उठा के अपनी भाभी को एक चमाट मार दिया। मेरे ख्याल से पहली दफा और इकलौती दफा ही मेरी लाइफ में उस बंदे ने मेरे लिए, मेरे लिए तो नहीं किया उसने ये कि मेरे लिए, मैं कहूँगी मेरे लिए स्टैंड लिया, नहीं नहीं, उसको पता था कि अगर इस लड़की को हाथ लग गया ना तो इसे मेरी भाभी, मेरी माँ सबको जेल में भिजवा देना है असॉल्ट के चक्कर में। तो वो इस वजह से बीच में घुसा, ये नहीं था कि वो मेरे को बचा रहा था। तो ये canada में रहते हुए ये हरकत हो रही है, ठीक है ना। औरतें, एक ही औरत दूसरी औरत के ऊपर इसी तरह से जुल्म कर रही है और करती रहेगी। तो इनके मामले में ये जान लेना, यानी मैं टोटली अगेंस्ट हूँ कि फिजिकल वायलेंस नहीं होना चाहिए। मैं भी नहीं चाहती थी कि मेरी वजह से, मेरी वजह से तो नहीं, उसकी अपनी वजह से उसको चमाट पड़ा, जो कि नहीं पड़ना चाहिए था, because I don't agree with physical violence. मगर जो मैंने कहा कि हमारे देसियों को फिजिकल वायलेंस की आदत होती है, मर्दों हो या औरतें हो, वो समझते हैं हम कहीं भी किसी को भी चमाट मार सकते हैं। इसी तरह से मेरे एक्स से भी मुझे एक दो दफ़ा चमाट मारे थे, तो उसको फिर जवाब उसका मिल गया था अच्छी तरीके से, क्योंकि जब एक बंदे का हाथ खुल जाता है ना तो फिर उसका हाथ रुकता नहीं है, चाहे वो कोई भी औरत क्यों ना हो। अच्छा, रात के वक्त जब मैं सोने के लिए लेटी तो उनकी मम्मी ने क्या ड्रामा किया, भाई मैं सीढ़ियों से गिर गई, आए मेरा पैर, मेरा पैर, मेरा पैर। मेरा जो एक्स था उसको खुद अपनी माँ के ड्रामों का इतना पता था कि वो खुद भी बाहर नहीं गया देखने के लिए। उसने खुद बोला अपने मुंह से, ड्रामे कर रही, कोई पैर वैर नहीं था सीढ़ियों पे। तो ये जो माएँ ड्रामे करती हैं ना, क्योंकि उनको उनकी बहू नहीं पसंद है और फिर बहू वहां से कुछ करती है तो फिर वो ये जो झगड़े चल रहे होते हैं। तो इसका एनीवेज इसका सोल्यूशन क्या निकला कि तुम उधर रहो अपनी लाइफ में अपनी चुड़ैलों के साथ और मैं यहाँ अपनी लाइफ में ठीक हूँ, सही है ना। मुझे कोई ज़रूरत नहीं है ऐसे नेगेटिव लोगों के बीच में रहने की जिनको तमीज़ नहीं है, जो उठ के गांव से आ गए हैं यहाँ पर, मगर उनको तमीज़ नहीं है। पैसा तो कोई भी कमा लेता है, राइट। पैसे हाथ में आ गए और वो समझते हैं कि पता नहीं क्या बन गए, क्या canada में हम रहते हैं, गाँव की हमारी मेंटेलिटी है। सो, You know this is what is happening. अब मैं ये नहीं कह रही कि सिर्फ मैंने ये आपको इस वजह से नहीं दिखाया कि ये सिर्फ Pakistan का है, it is not Pakistan only, यहाँ भी हो रहा होता है, यहाँ भी होती हैं ये चीज़ें, यहाँ भी जो है औरतें ही औरतों को, एक औरत ही ना एक औरत की दुश्मन है। और मैं हमेशा से ये कहती हूँ कि एक औरत ही औरत की दुश्मन होती है और बंदे का जो है ना वो ब्रेन वॉश किया जाता है। चलते हैं अब अब ये तो एक स्टोरी हो गई, अब इसके बारे में पता चलेगा कि इन्होंने माफ़ी कर दी उसको, मुझे जहाँ तक लग रहा है माँ ने माफ़ कर देना है बेटे को, ठीक है ना, और बस वही बहू के झगड़े ऐसे ही चलते रहेंगे। The thing is कि आप लोग अलग हो जाओ, ठीक है ना, और उससे वो ज़्यादा बेहतर है बनिस्बत के ऐसे माहौल में रहो। अब मैं अपने बच्चे को ऐसे माहौल में कभी ना रखूं जहाँ पे झगड़े हो रहे हों, और ऐसे माहौल बन गया था हमारे घर में जहाँ चौबीस घंटे झगड़े होते थे, चौबीस घंटे मेरी बच्ची मुझे उदास देख रही थी और उस पर असर पड़ रहा था ना। इससे बेहतर ये है कि मैं उसको एक हैप्पी माहौल में रहूँ, अच्छे माहौल में रखूँ। पर्सन यहाँ मत बोलो प्लीज़, क्या पर्सन नहीं, नहीं देखो ज़रा मेरी बात सुनो, मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंसेस लोगों के साथ इसी वजह से शेयर करती हूँ ताकि आप लोगों को पता चले कि ये चीज़ें हो रही हैं। मैं ऐसे नहीं बोल रही कि भाई मैंने सुना है किसी से तो यूं हुआ था, किसी से तो यूं हुआ था, नो नो नो। सारे लोग कहते हैं वेस्ट में जो है ना माँ बाप का ख्याल नहीं रखते, गोरे माँ बाप का ख्याल नहीं रखते। तुम लोगों की सोच है कि गोरे अपने माँ बाप का कितना ख्याल रखते हैं। You know the thing is कि मैं आप अपने पर्सनल एक्सपीरियंस क्यों शेयर करती हूँ, मुझे कोई शर्म नहीं है इसमें भाई, जो मेरे साथ हुआ है एक्चुअली मैं तो विक्टिम हूँ, मैं तो विक्टिम हूँ इस चीज़ की, तो मैं क्यों अपनी स्टोरी नहीं बताऊँ। हाँ, मेरे साथ तो जुल्म हुआ है, वो तो मैं विक्टिम बन के आती नहीं हूँ क्योंकि मैं सर्वाइवर हूँ। मैं ये नहीं कहती कि मुझ पे रहम खाओ, ये है, नहीं, मैं ये दिखाती हूँ कि इतनी चीज़ों से गुजरने के बाद ही मैं आज यहाँ बैठ के अपनी स्टोरी आप लोगों को बता रही हूँ। और वो लोग जो जुल्म करते हैं और बड़े इज्जतदार बनते हैं और ऐसे बिजनेसेस चला रहे हैं अब, उन लोगों को शर्म नहीं आती बिल्कुल भी। वो अपनी शक्ल लेके यहाँ यहाँ हर जगह घूम रहे होते हैं, वो बड़े इज्जतदार बन के घूम रहे होते हैं। वाह, तो ऐसी थोड़ी हम इज्जतदार बन के घूमने देंगे उनको। तो गाइस जल्दी जल्दी शेयर कीजिए ये सारा, ये जो है अगर आप अभी रीरन देख रहे हो उसको तो प्लीज़ आप इसको शेयर कीजिए। मेरे इंस्टाग्राम, टिकटॉक, फेसबुक, यूट्यूब का चैनल जो है उन सबको सब्सक्राइब कीजिए। And I will see you next time. Okay, take care everybody, bye bye.